आप यहाँ पे आके फंस जाओगे, ना इधर के रहोगे ना उधर के। अपनी सारे जीवन की संपत्ति लगा के अपने बच्चे को बाहर भेजा होता था। बारह लाख रुपए इंडिया में रहने वाले लोगों के लिए बहुत बड़ी मनी है। इतनी बड़ी अमाउंट एक सोलह सत्रह साल के बच्चे के लिए बहुत रिस्की हो सकती है। अब ये दर्द वो लोग नहीं जानते जो अपर मिडिल क्लास फैमिली से हैं, रिच फैमिली से हैं। मिनिमम डेढ़ लाख डॉलर साल के कमाने ही पड़ेंगे अगर वो घर, गाड़ी और अच्छी लाइफ यहाँ पे अफोर्ड करना चाहते हैं। सो CANADA ने फंड्स की रिक्वायरमेंट बढ़ा के जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो CANADA आना चाहते थे पढ़ने के लिए, उन सबका दिल तोड़ दिया है। और साथ में बहुत से प्रिकॉशंस भी अब लेने पड़ेंगे स्टूडेंट्स को। और 2024 में अब CANADA स्टडी करने आना चाहिए नहीं आना चाहिए, इन सभी चीज़ों के ऊपर अपने इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। सो बिना टाइम को वेस्ट करें, let's start this video. तो ये चीज़ तो हम सबको पता है कि इंटरनेशनल स्टूडेंट्स CANADA को कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साल की अगर बात करें तो बीस बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा का कंट्रीब्यूट कर रहे हैं इंटरनेशनल स्टूडेंट्स। तो जब वही स्टूडेंट्स CANADA आने के बाद अपने पहले साल के अंदर ही CANADA के बारे में नेगेटिविटी फैलाना स्टार्ट कर दें कि CANADA के अंदर तो काम ही नहीं है, CANADA के अंदर हमसे खर्चे नहीं निकल रहे, हमसे फीसें नहीं भरी जा रही, हम भूखे मर रहे हैं, तो इन सारी चीज़ों को टैकल करने के लिए अब गवर्नमेंट को कुछ स्टेप तो लेना ही था। सो रियलिटी की अगर अपने बात करें, यहाँ पे एक पर्सन का एक साल के अंदर रहने का जो खर्चा है वो लगभग बीस हजार से सत्ताईस हजार डॉलर के अराउंड है। वो डिपेंड करता है आप कहाँ पे रह रहे हो, रूरल एरिया में रह रहे हो या मेट्रो सिटी में रह रहे हो। तो उस अकॉर्डिंग इन्होंने सत्ताईस हजार डॉलर जो वैल्यू थी तो उसकी सेवेंटी फाइव परसेंट इन्होंने वैल्यू डिसाइड की कि दो हजार चौबीस में एग्जैक्टली बीस हजार छह सौ पैंतीस डॉलर्स आपको चाहिए होंगे खुद को CANADA के अंदर एक साल तक सपोर्ट करने के लिए। अब ये दर्द वो लोग नहीं जानते जो अपर मिडिल क्लास फैमिली से हैं, रिच फैमिली से हैं। वो लोग अभी भी बड़े आराम से CANADA पढ़ने आ सकते हैं, पर फंसे वो बच्चे हैं जो पुअर फैमिली से या लोअर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते थे। तो CANADA के अंदर आपने पुराने कुछ इंटरव्यूज में ये चीज भी सुनी होगी कि CANADA को ऐसे लोग चाहिए जिनके पास CANADA आके खोने को कुछ भी ना हो पर पाने को बहुत कुछ हो। सो वो लोग अपना पूरा हंड्रेड परसेंट दे के CANADA में अपना करियर बिल्ड करते हैं, साथ में कंट्री को भी बिल्ड करने में कंट्रीब्यूट करते हैं। But at the same time आपको पता होगा कि CANADA के अंदर इस टाइम घर लेना भी ऑलमोस्ट इंपॉसिबल हो चुका है नए बंदे के लिए। सो अगर आप इस तरीके के बंदे बुला रहे हो जिनके पास ऑलरेडी अपने देश में अपना घर है, वेल सेटल्ड जॉब है, हस्बैंड वाइफ मिलकर बढ़िया लाख दो लाख रुपए कमा रहे हैं महीने के, सो वो लोग यहाँ पे आके जब ये सारी चीजें देखेंगे तो उन्होंने तो वापस अपने होम कंट्री भागना ही है या फिर वो ऑनवर्ड माइग्रेशन कर जाएंगे। बट वो लोग जो अपना यहाँ पे हंड्रेड परसेंट देने वाले थे, जिनके अंदर पूरी चाहत थी कि हमें यहाँ पे आके कुछ बनना है, हमें खुद को भी ऊपर उठाना है और फैमिली को भी ऊपर उठाना है, सो वो लोग ही सबसे ज्यादा अब इस नए रूल से सफर करने वाले हैं। सो जल्दी से अपने ना एक्चुअल नंबर्स की भी बात कर लेते हैं। दो हज़ार उन्नीस की बात है, उस टाइम जो कैनेडियन डॉलर का रेट था वो लगभग पचास रुपए के अराउंड था। That means जब दस हजार डॉलर की फंड्स की रिक्वायरमेंट थी उस टाइम आपको सिर्फ पांच लाख रुपए ही फंड्स चाहिए होते थे CANADA आके खुद को एक साल संभालने के लिए। बट रिसेंटली अभी कैनेडियन डॉलर की वैल्यू हम सबको पता है साठ रुपए से भी ऊपर चल रही है। That means वो दस हजार GIC भी ऑलरेडी पांच लाख से अब छह सवा छह लाख की पड़ने लग गई थी। बट अब भाई दस हजार से सीधा बीस हजार डॉलर वो वैल्यू हो चुकी है। इसका मतलब क्या है, अब आपको लगभग बारह लाख रुपए चाहिए होंगे सिर्फ एक साल CANADA में खुद को सपोर्ट करने के लिए। CANADA के अकॉर्डिंग जैसे कि मैंने आपको बताया ये मिनिमम वेज के अकॉर्डिंग बहुत कम अमाउंट है। बट अगर अपने अपनी होम कंट्री की बात करें, फॉर एग्जाम्पल इंडिया की बात करें, तो बारह लाख रुपए इंडिया में रहने वाले लोगों के लिए बहुत बड़ी मनी है। सो चलो अपने अज्यूम करते हैं, अभी कुछ भी इन्होंने ऑफिशियली क्लैरिफाई नहीं किया है कि किस तरीके से अब GIC को ये आपको वापस करने वाले हैं। बट जैसे कि पहले हुआ करता था, दस हजार डॉलर में से दो हज़ार डॉलर हमें पहले मिल जाती थी, फिर बारह महीने तक सिक्स सिक्सटी सेवन डॉलर ही हमारे अकाउंट में डालते रहते थे, जिससे हम भूखे ना मरे। सो अब दस हज़ार से अगर ये वैल्यू बीस हज़ार होगी तो फॉर एग्जाम्पल अपने सिर्फ गैस कर रहे हैं, अब शायद जब आप यहाँ पे लैंड करोगे आपको दो हज़ार की जगह चार हज़ार डॉलर मिलेंगे और सिक्स सिक्सटी सेवन डॉलर की जगह लगभग साढ़े तेरह सौ डॉलर आपको मंथ के मिला करेंगे, जो कि एक जेन्युइन वैल्यू है। रूम का रेंट हो गया, फोन का बिल हो गया, ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस हो गए, ग्रोसरी हो गई, ये सारी चीजें जब आप मिलाओगे तो बड़े इजीली आपका जो खर्चा है महीने का वो हजार डॉलर से ऊपर निकल जाता है। सो अब इससे इंपैक्ट क्या होगा? अब देखो CANADA के लिए तो ये विन विन सिचुएशन है, क्योंकि जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स अभी यहाँ पे आ रहे थे, जिनके घर वालों ने अपनी सारे जीवन की संपत्ति लगा के अपने बच्चे को बाहर भेजा होता था, ये सोच के कि हमने तो अपनी तरफ से सब कुछ गिरवी दे के अपने बच्चे को बाहर भेज दिया, अब वो अपना फ्यूचर बना के सेट हो जाएगा और सारा लोन भी उतार देगा। बट यहाँ आने के बाद भी बच्चा वापस से घर वालों से डिमांड कर रहा था कि भाई मेरे को तो यहाँ पे जॉब नहीं मिल रही, मेरा महीने का खर्चा नहीं निकल रहा। तो अब क्या होगा, जो स्टूडेंट्स 2024 में अब CANADA पढ़ने आएंगे उनके पास एक्चुअल में महीने का खर्चा निकालने लायक पैसे हुआ करेंगे, जिससे कि वो अपनी स्टडी पे ध्यान दे सकेंगे। उन्हें हर टाइम ये स्ट्रेस नहीं रहा करेगा कि भाई मेरे को रेंट भरना है, मेरे को बिल्स भरने हैं, मेरे को ग्रोसरी लेके आनी है, मैं कल क्या खाऊंगा, मेरे को कहीं भूखा तो नहीं रहना पड़ेगा। सो जिस टाइम आप स्टडी कर रहे हो उस टाइम आपकी प्रायोरिटी स्टडी होनी चाहिए, ताकि उस स्टडी के बेस पे आप आगे ढंग की जॉब कर सको। वरना ये चीज तो आप खुद भी बहुत अच्छे से समझ सकते हो कि अगर आपने अच्छी स्टडी नहीं करी या फिर आपके पास कोई अच्छी स्किल नहीं है या फिर आपको नहीं पता कि आपको स्टडी के बाद कौन से फील्ड में जाना है, then आपकी बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी हो जाती है कि आप मिनिमम वेज की जॉब्स में स्टक होकर रह जाओगे। और फिर जैसे कि मैंने आपको बताया, एक जॉब से नॉर्मल खर्चे भी नहीं निकलते, बंदा दो दो जॉब्स करता है, बीस बीस घंटे काम करता है, चार घंटे उसे बड़ी मुश्किल से सोने को मिलते हैं और उसके बाद भी सेविंग्स के नाम पे कुछ नहीं होता। अब चलो जैसे तैसे करके जो बच्चा CANADA पहुंच गया नए रूल्स के साथ, उसका एक साल बहुत अच्छा निकल जाएगा। बट उन्हीं के पेरेंट्स की अगर अपने बात करें जो लोअर मिडिल क्लास या पुअर फैमिली से आ रहे हैं, तो उनके लिए ट्रबल बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। और यहीं पे ये एक बहुत बड़ी प्रिकॉशन लेने का भी सजेशन मैं आपको देना चाहता हूँ कि भाई ट्वेल्थ करके जो बच्चे आ रहे होते हैं उनकी एज लगभग सोलह सत्रह के अराउंड होती है। कभी कभी उस टाइम आपको नहीं समझ आता आप क्या कर रहे हो। सो पेरेंट्स को बहुत केयरफुल रहना पड़ेगा कि वो अपने बच्चों को पूरा समझा के भेजें कि बारह लाख रुपए वो साथ दे के भेज रहे हैं। इतनी बड़ी अमाउंट एक सोलह सत्रह साल के बच्चे के लिए बहुत रिस्की हो सकती है। बहुत सी बार ऐसा होता है कि बच्चा खुद खराब नहीं होता, पर उसको लाइफ में ऐसे डिस्ट्रैक्शन मिल जाते हैं जिसकी वजह से वो गलत ट्रैक पे चल पड़ता है। सो भी बच्चों को भी थोड़ा मेंटली प्रिपेयर होके आना पड़ेगा। आप नई कंट्री में आ रहे हो, आप बहुत सारे नए चैलेंजेस, नई प्रॉब्लम्स यहाँ पे फेस करने वाले हो और सबसे मेन चीज आपको खुद को अकेले ये सब फेस करना है। And at the same time starting में आते ही जो चमक दमक देख के और बंदा डिस्ट्रैक्ट होना स्टार्ट हो जाता है कि तीन चार साल से जो बंदे यहाँ पे वेल सेटल्ड रह रहे हैं उनके जैसा लाइफस्टाइल आप फॉलो करने की ट्राई करोगे। आप सोचोगे मैं वीकेंड पे पार्टी करने भी जाता हूँ, मैं घूमना फिरना भी अपना स्टार्ट रखता हूँ, बढ़िया बढ़िया शॉपिंग करके आता हूँ, नई गाड़ी भी ले लेता हूँ और साथ में ये चीज भी सोच रहे हो कि घर वालों के लिए बहू भी ढूंढ लेते हैं। फिर जब घर वाले आपसे पूछे कि पिछले महीने की GIC कहाँ पे है, तो आगे से सुनने को मिल रहा है कि वो तो भाई सहेली को टोरंटो घुमाने में ही उड़ा दी हमारे छोरे ने। सो गाइस ये क्वेश्चन आपको खुद से जरूर करना है कि आप CANADA क्यों आना चाहते हो। अगर आप किसी को देख के भेड़ चाल में कुएं में छलांग मारने की तैयारी कर रहे हो तो guys I am pretty sure आप यहाँ पे आके फंस जाओगे, ना इधर के रहोगे ना उधर के। आपको लोग चाहे कुछ मर्जी बोल लें कि मैं बीस डॉलर घंटे की या फिर पच्चीस डॉलर घंटे की जॉब करके अपना बढ़िया काम चला रहा हूँ। रियलिटी यही है कि तीस डॉलर घंटे की भी जॉब अगर आप कर रहे हो ना, तब भी आप साल के साठ हजार डॉलर भी नहीं बना रहे और आफ्टर टैक्सेस तो आपको कुछ भी नहीं मिल रहा। सो मेक श्योर आपको पता हो आप क्या चीज पढ़ने वाले हो, आगे आपको किस तरीके की जॉब मिलने वाली है, या फिर आपके पास ऐसी कोई स्किल है जिससे कि आप हाई पेइंग जॉब CANADA में ले सको। क्योंकि एज ए न्यू इमिग्रेंट या फिर न्यू स्टूडेंट आप यहाँ पे आओगे, चालीस पचास हजार डॉलर की जॉब करके भी आप सिर्फ खर्चे ही निकाल पाओगे। कल को आपको सेविंग करके घर लेना है, अपना परिवार स्टार्ट करना है, तो हस्बैंड वाइफ दोनों को काम करके कंबाइंड इनकम उन्हें मिला के मिनिमम डेढ़ लाख डॉलर साल के कमाने ही पड़ेंगे आज के टाइम में, अगर वो घर, गाड़ी और अच्छी लाइफ यहाँ पे अफोर्ड करना चाहते हैं। और गाइज ये मैं बिल्कुल भी एग्जैगरेट नहीं कर रहा, अस्सी हजार डॉलर के पैकेज पे अगर लड़का लड़की काम कर रहे हैं, लगभग एक साठ बनता है साल का, वो भी बड़ी मुश्किल से महीने के बारह तेरह हजार डॉलर अपनी पॉकेट में ला पा रहे हैं और उनकी आधे से ज्यादा कमाई तो सीधा सीधा पांच छह हजार डॉलर आपके घर में ही जा रही है। और ऊपर से उसके घर की डाउन पेमेंट जोड़ने के लिए भी आपको पता नहीं कितने साल अभी लगने वाले हैं। सो जो लोग यहाँ पे दस पंद्रह साल पहले के आए हुए हैं ना, सो उनकी फोटोज या वीडियोस देख के आपको भटकना नहीं है, ये सारा ओवरव्यू आपको पता होना चाहिए। और ये चीज मैं बार बार बोलता हूँ कि अपनी जो पॉपुलेशन है वो पिछले पचास साठ सालों के अंदर बहुत रैपिडली बढ़ी है और हर साल कॉम्पिटिशन भी जो है वो भी रैपिडली बहुत तेज बढ़े जा रहा है। जैसे हम अभी सोच रहे हैं कि पिछले कुछ सालों में चीजें बहुत ईजी थी, अब बहुत हार्ड हो चुकी हैं, तो वही चीज अपने फ्यूचर पे भी लागू होने वाली है। फ्यूचर में आप ये सोचोगे कि अभी जो प्रेजेंट है वो बहुत ईजी था, बट अब चीजें और टफ हो चुकी हैं। सो गाइस जो भी डिसीजन ले रहे हो अच्छे से प्लान करके सोच समझ के लो, it's never too late. ऐसे डिमोटिवेट भी नहीं होना कि चीजें यार बड़ी खराब हो चुकी हैं या फिर महंगी हो चुकी हैं। इन सब चीजों को ठंडे दिमाग से बैठ के सोचना, आपका लाइफ को देखने का नजरिया मोस्ट प्रोबेबली बहुत हद तक चेंज हो जाएगा। तो गाइस ये सारा कुछ था आज की वीडियो के अंदर। ऑल द बेस्ट आपकी न्यू जर्नी के लिए। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.